हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, यूट्यूब के तीन नए अपडेट आए हैं, जिसमें तीसरा जो अपडेट है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, बहुत ही ज़्यादा गुस्सा दिलाने वाला है जो नए क्रिएटर्स हैं, जो छोटे क्रिएटर्स हैं उनके लिए। तो वीडियो छोटी सी है पर वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको ये तीनों अपडेट अच्छे से समझ में आएंगे, क्योंकि इनको जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला जो अपडेट है वो है स्पैम कमेंट्स को लेके। जैसा कि आपने देखा होगा कि आपकी वीडियो के नीचे जो भी कमेंट्स आते हैं उसमें कई बार लोग लिंक शेयर कर देते हैं, कुछ स्पैम कमेंट्स कर देते हैं। तो आने वाले टाइम में क्या होगा कि कोई भी आपकी यूट्यूब वीडियो के नीचे इस तरह के स्पैम कमेंट्स नहीं कर पाएगा। ये अपडेट अब यूट्यूब करने वाला है अपने एल्गोरिदम में। अब बात करते हैं सेकंड अपडेट के बारे में, जो आपके यूट्यूब चैनल के नेम से रिलेटेड है। अब आप आने वाले टाइम में अपने यूट्यूब चैनल का नेम रखते टाइम उसमें कोई भी स्पेशल करैक्टर आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। जैसे आपने देखा होगा कई चैनल के आगे वेरिफिकेशन टिक का निशान लगा आता है, या कोई अपने चैनल के नाम में 2 मिलियन व्यूज़ या 200 के व्यूज़ इस तरह के अपने चैनल के नाम के आगे लिख देता है, या कुछ भी उटपटांग नाम अपना बना लेता है। अब इस तरीके के नाम आप यूट्यूब पर नहीं बना पाएंगे आने वाले टाइम में। तो ये इसका सेकंड अपडेट है। अब बात करते हैं थर्ड अपडेट के बारे में, जो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है और शायद छोटे क्रिएटर्स को इससे बहुत ज़्यादा गुस्सा आने वाला है, क्योंकि ये अपडेट है आपके यूट्यूब सब्सक्राइबर्स को लेकर। जितने आपके चैनल के ऊपर सब्सक्राइबर हैं, अब तक तो ये होता आया था कि आप उन्हें हाइड कर सकते थे, छुपा सकते थे, जिससे आप छोटे क्रिएटर्स को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता था उन्हें छुपा के वीडियो अपलोड करने में। तो लोग उनके सब्सक्राइबर्स, उनके व्यूज़ बढ़ने में उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती थी। लेकिन अब आने वाले टाइम में 29 जुलाई के बाद से, इसी महीने की 29 जुलाई 2022 के बाद से आपके यूट्यूब सब्सक्राइबर का हाइड करने वाला जो फीचर है वो हटा दिया जाएगा यूट्यूब की तरफ से। मतलब आप अपने सब्सक्राइबर्स को हाइड नहीं कर पाएंगे, आपके जितने भी सब्सक्राइबर होंगे वो आपके चैनल के ऊपर दिखाई देंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा बुरा अपडेट है छोटे क्रिएटर्स के लिए। अगर आपको भी ये अपडेट बुरा लगा हो या आपको ये अपडेट अच्छा लगा हो तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.